अलो फ्रेंट्स में हूत अनुछ पात्रा एंड वेलकम तो मैं चानल हमने वर्डप्रेस के सीरीज में लास्ट यह देखा था कि व्डब्लूपी क्वेरी से हम अपने पोस्ट को कैसे फैच कर सकते हैं हमने यहां पर अपने कस्टम टेबल में से यहां पर अपना यहां पर फैच किया था एक टेबल और हमने अपने वर्डप्रेस के पोस्ट को यहां पर फैच किया था आपको यह पोस्ट थोरा डिफरेंट लग रहा होगा क्योंकि लास्ट वीडियो में कुछ और था इस वीडि करेंगे कि अपने WP query में हम और कौन-कौन से argument पास कर सकते हैं जिससे हम अपने tags या category wise अपने post को fetch कर सके हैं तो friends start करते हैं थोड़े basic tags है post per page, post per page यह tag क्या करेगा आपके, sorry per page, post नहीं, posts आएगा, posts per page, okay, तो इस tag से आप decide कर सकते हैं कि आपको particular एक बार में कितने post अपने page में show करने हैं, तो मैं यहाँ चलके reload करता हूँ, तो देखें यहाँ पर दो post आ गए, इसको मैं बढ़ा देता हूँ, देखें यहाँ पर 3, इसी तरीका से एक और tag है, offset, आपको कितने post में offset करवाना है, जैसे कि, क्या होता है friends, कि जब हम pagination का use करते हैं, तो जैसे ही हम next पर click करते हैं, तो हमें यह decide करना होता है कि अब जो हमने post दिखायते हैं, वह समझ लिए 5 post दिखायते हैं, उसने next page पर click किया, तो उसको पहले के 5 post के अलावा के दूसरे 5 दिखाने, तो आप इससे यह value यहाँ पर pass करके इससे handle कर सकते हैं, तो मैं यहाँ पर reload करूँ, तो देखिए, 4 और 5 निकल गए, यहाँ पर 3, 2 और 1 आ गए यहाँ पर, ठीक है, यह हो गया, दूसरे कुछ और arguments हैं, जैसे कि, order, आपको कौन से order में चाहिए अपने posts, तो इसके दो possible argument है, ASC और ESC, तो एक यह देख लेते हैं, यहाँ पर ascending में हो गई है, ठीक है, तो यह किसी साप से अपने ascending हो हो गई है, यह title के हिसाप से ascending में हो गई, अगर आपको चाहिए कि ascending में आपको id के हिसाप से करना है, तो आप कर सकते हैं, यहाँ पर, order by, order by हम दे देंगे id, अपको कॉमा भूल गयते हैं, order by हमना id दे दिया, reload करके देखते हैं, देखे, 2, 3, 4, 1 क्यों नहीं आया, क्योंकि हमने यह आपको offset किया है, 2 का, अगर मैं यह आपको offset 0 कर देता हूँ, 5, 1, 2, अब देखे, यह क्यों आया, property 5 add किया है, यह मैंने अलग से add नहीं किया है, जो मारा wordpress का default post आता है, hello world का, उसे को मैंने rename कर दिया है, तो, क्योंकि वो post सबसे पहले add हुआ था हमरे in post के मुकाबले में, इसलिए उसकी id, इन से small है, इसलिए वो ascending में उपर आ रहा है ठीक है, यह हो गया, id की बाद order by हो गया, ठीक है, चलिए, तो, दूसरा अब हम देख लेते हैं, कि अब अगर हमें categories या tags में से, इनके through अगर कुछ हमें fetch करवाना है, तो हम कैसे करवा सकते है, तो categories का तो आपने actually पहले video में भी देखा था, ठीक है, तो यह category था हमारा, और यह हमारा category का slug था, तो यहाँ पर मैं एक बार चलता हूँ, देख लेते हमारे category का slug क्या है, तो, अख, यहाँ पर है river view, यह चोटा है, यह ले लेते है, river view, छोले, एक यहाँ पर मैं यह और मैं गलती यह कि है, कि मैंने यहाँ पर लिखा तो है category ने, लेकिन मैंने तेख- लिए है tag का, तो मैं काम करता हुँ यहाँ पर, मैं इसको change करके कर देता हूँ, इसको हमने tag कर दिया, तो फ़र चलते हैं कि यहाँ पर, reload करके देखते हैं क्या आता है, देखिए property 5, property 5 में अमरा आ गया tag, तो था यहां पर रिवर है जिर्फ प्रोपटी 5 ठीक है तो अब अगर आपको चाहिए कि दूसरा भी कुछ आ जाए जैसे यह विथ लॉन है एक पर वो ले लेते हैं तो मैं यहां पर ही डालूंगा कॉमा देखते हैं चलता है कि नहीं चलते हैं और रिलोड गरता है देखिए प्रोपटी 4 भी यहां पर लिस्ट हो गया ठीक है चलिए अब यह तो हो गई हमारे टैग की बात अब क्या होगा अगर आपको चाहिए कि टैग के साथ साथ मुझे कोई क्याटे करें भीच है तो उससे हम क मैं नाचे चलूँगा यहां पर खूमा लगा लेते हैं नीचे चलकर मैं यहां पर लखूँगा टैक्स इंडरस्कोर को एकूर में आपको बताते हो थौरी दिर मैं यहां पर multiple arrays क्यों user है मैं आपको बताता हूं थोरी दिर में तो पहला जो argument है यहां पर पहला argument होता है taxonomy यह x-o-n-o-my taxonomy एक बार spelling देख लेते है देखिए यह जो आपको page है wp query का यहां पर आपको सारी चीज़े almost मिल ही जाएंगी तो यह रहां देखिए tax query इसमें कौन-कौन से चीज़े पास हो सकती है आपको यहां पर मिल जाएगा यह पूरा है तो यहां पर tax query है उसके अंदर पहले relation पास हो सकता है पहले argument और उसके array में taxonomy पास होगा relation क्या है वह मैं आपको बताता हूं यह करके इन सारे properties की बात करते हैं और यहां पर taxonomy basically क्या है जो हमारा grouping है जो हमारे post की grouping है वह किस हिसाब से हो रही है तो हमारा जो यहां पर grouping है वह रहा है category के इसाब से तो हम यहां पर देंगे category जो second parameter है वह है फिल्ड क्या बोलता है कि आपका जो आप पास करने वाले जो आपके categories आप पास करने वाले वह आप कौन सी चीज़ पास करने वाले category की ID उसका नाम या उसका slug तो हम यहां पर ले लेंगे slug आप अगर यहां पर जाएंगे WP query में तो आपको यहां पर taxonomy parameters में यहां पर tax query के अंडर यहां पर fields मिल जाएगा और इसमें जो possible values है वह आपको यहां पर मिल जाएगी default क्या जाता है term ID जाता है और क्या क्या डाल सकते हम name डाल सकते है slug डाल सकते है term taxonomy ID डाल सकते है ठीक है तो हम यहां पर slug का यूज़ कर रहे है नीचे जाते है और यहां पर हमें चाहिए यहां पर यहां पर स्ट्रिंग भी पास कर सकते है अगर एक चीज़ यूज़ कर रहे जन्रल यह आप आदत रखे कि यहां पर array ले लिजाए और हम array पास करेंगा यहां पर तो category ले ले लेते तो लैट कर देते हैं यहां पर फ्रॉपर्टी फाइव आई तो एक पर चेक कर लेते कि फिफ प्रॉपर्टी में क्या है तो इसमें है category हमेरा आगया फ्लैट और क्यूंकि हमने यहां पर tag भी दिया हुआ है तो river view और with lawn तो river view और with lawn तो इसको जहां पर दोनों चीज़े मिल और category भी मिल गई वह इसने हमें लाक्या दिखा दिया ठीक है तो क्या हुआ यहां पर tag थे यह दोनों इन दोनों में से कोई एक tag मिल गया उसको और यह category मिल गई तो इसने हमें वह result यहां पर दे दिया अब जो relation की बात थी tax query में जो relation की बात थी वह उसे एक बार देख लेत है तो यहां पर पास करूँगा रिलेशन रिलेशन यहां पर पास करते है एंड अब देखे फ्रेंसे रिलेशन कब यूज करते थे जैसे मैंने बताया था SQL query में जब हम where condition लगाते है उसमें हम and या और रिलेशन यूज कर सकते था यहां पर भी वही चीज़ है same and या और लेकिन हम दूसरी query कैसा लिखेंगे हम यह करेंगे यहां पर पॉमा करके यहां पर दूसरा array ले लेंगे तो क्या हो जाएगा इस same tax query में and operator लगाया हमने इन दोनों condition के बीच में अब देखें यहां पर हमर पास एक ही category है देखे grouping type है categories तो मैं से category यूज़ कर रहा हूं हो सकते हैं आपने दूसरा कोई taxonomy create किया हो सहाँ हो सकते हैं आपने कोई custom post type create किया हो उसमें अलग-अलग taxonomies add की हो category की तरह यूज़ करने के लिए तो वह आपको उसका स्लग यहां पर देना है तो फ्लैट का है फ्लैट का में एक और कुछ दे देता हूं दे देते प्लॉट प्लॉट दे देते हैं ठीक है रिलोड करते हैं देखिए अभी भी 50 आया क्यों क्योंकि हमारे यहां पर tag की वाली query चल रही है इसको मैं comment कर देता हूं तो वापसा कर रिलोड करते हैं अभी भी 50 आया क्यों क्योंकि उसको plot और मुद्ब हमने यहां पर क्या किया है यह ऐसा बोला है कि plot end flat यह दोनों value यहा करते है यहां पर end को और कर देते है अब देखते है क्या result आता है अब हमरे पस आया 5 second और third क्यों आया 5 में 5 में हमें दोनों चीज़े मिल रहे है सेकेंड में flat मिल रहा है थर्ड में plot मिल रहा है ठीक है चलिए अब अगर हमें करना हो compare हम इसमें compare कर सकते हैं कि not in sorry यहां पर compare नहीं आएगा यहां पर आएगा operator तो चलके एक पर reload करते है यहां पर कुछ तो change वा क्या change वा 5 आ गया 1 आ गया और 3 आ गया टू निकल गया हमारा इधर से तो क्यों निकल गया एक बर देखते हैं तो सेकेंड में सिर्फ फ्लैट मिल रहा था और हमने बोला है कि वह चाहिए जिन में flat ना हो तो सेकेंड यहां से निकल गया तो आज के वीडियो में मैं उम्मेंद करता हो कि आपको कुछ नया सीखना को मिला होगा और आज हम यहां तक ही रखेंगे टैक्सनोमी आज देखा कि ट्यक्स क्वैरी को कैसे यूज करते रिलेशन और सॉरी मेरी बैटरी कातम होने वाले लेप्ट आप की कोई बात नहीं इसके रिगार्टिंग जितना भी डेटा चाहिए आपको डव्लोपी क्वैरीज का जो मैं अबको लास्ट वीडियो में लिं मैं आपको link दे दूंगा WP queries का आपको यहां पर category parameters में नीचे जाएंगे नीचे scroll करेंगे आपको यहां पर tag parameters मिल जाएंगे और नीचे जाएंगे तो आपको यहां पर taxonomy parameters मिल जाएंगे तो आपको यहां पर जो भी necessary data है जो आपके default values और जो possible values है जैसे operator में हमने सिर्फ not in द कर सकते हैं ठीक है यह सारे जो भी आपके डिफॉल्ट सॉरे जो भी आपके पॉसिबल वैल्यूज है वह सब आपको यहां पर मिल जाए चले फ्रेंट्स तो थैंक यू फॉर वाचिंग इस वीडियो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक किजिए सस्क्राइब किज़ा और अपने फ्रेंट्स के साथ ज़रूर सैर कीज़ागा अपको अगर कोई भी कोशें हो सुर्ण हो और फिर कोई बी फ्रीविय्ज टापिक के डिवैडेट्टिड अगर आपको अपने किसी प्रोजक्ट में कोई प्रॉब्लम आ रही हो तो प्लीज मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर पूछिए मैं आप पूरी कोशिश करूँगा कि आपकी में हेल्प कर सको ठीक है? एले फ्रेंट्स थैंक यू एंड टेक केर